नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपकी चैनल pharmacy point में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं pharmaceutics special back paper question paper के बारे में। तो special back paper diploma in pharmacy में जो pharmaceutics में क्वेश्चन पूछा गया था, pharmaceutics सेकंड सब्जेक्ट में क्वेश्चन पूछा गया था, वो क्वेश्चन आज हम देखने वाले हैं। और इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही वीडियो बना के बता दिया था कि ये ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, और उसमें से 80% क्वेश्चन इस क्वेश्चन पेपर में आया था। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन पेपर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं, यहाँ पे हिंदी में दिया गया है। आप सभी को पता है कि board of technical education Uttar Pradesh में 80 नंबर का क्वेश्चन आता है। और आप यहाँ पे इसका हिंदी ट्रांसलेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, और मैं आपको यहाँ पे इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन दिखा देता हूँ। और थोड़ा सा आपको ये क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो इसके लिए मैंने इसको टाइप किया है। तो मैंने आपको यहाँ पे क्वेश्चन पेपर दिखा दिया जो कि एग्जामिनेशन में पूछा गया था। बाकी मैं आपको यहाँ से डिटेल में क्वेश्चन पेपर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए कुछ इस तरह का क्वेश्चन पेपर आया था pharmaceutics सेकंड में, और इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बता दिए थे और, और उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि अगर आप diploma in pharmacy final year exam की अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आप उदित फार्मेसी क्लासेज में आप ज्वाइन हो सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे सारी डिटेल फ्लैश हो रही है, और ज़्यादा डिटेल्स के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो अगर आप डिप्लोमा इन फार्मेसी एग्जाम की बेहतर तरीके से तैयारी करना चाहते हैं कि आपकी बैक ना लगे तो आप यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं। तो देखिए ये हमारा pharmaceutics सेकंड का क्वेश्चन पेपर है। जैसा कि आपको पता है कि मैक्सिमम मार्क्स 80 नंबर का होता है, 3 घंटे का पेपर होता है। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, define posology and discuss the factor influencing dose and method of dose calculation. तो इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि पूरे pharmaceutics syllabus में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं जो कि पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हर साल पूछा जाता है कि ओसोलॉजी क्या होती है और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि डोज को डिफाइन करते हैं, और जो भी डोज कैलकुलेशन के फार्मूला है यानी कि क्लार्क फार्मूला, यंग फार्मूला, जो भी फार्मूला है जिसका यूज डोज कैलकुलेशन में किया जाता है वो यहाँ पे पूछा गया था। ये अकेले 16 नंबर का क्वेश्चन ये पूछा गया था। तो अगर आप ये क्वेश्चन करते, बिल्कुल ठीक से करते, 4-5 पेज अगर आप लिखते तो आपको यहाँ से आराम से 16 नंबर मिल जाता। उसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, ये क्वेश्चन भी मैंने आपको बताया था कि हर साल पूछा जाता है वो कि write a detail note on prescription. तो ये पहले चैप्टर का क्वेश्चन है कि आखिरकार प्रिस्क्रिप्शन क्या होता है और प्रिस्क्रिप्शन के कितने पार्ट्स होते हैं। तो आपको लिखना होगा कि प्रिस्क्रिप्शन क्या होता है, उसके बाद प्रिस्क्रिप्शन का पार्ट्स लिखना होगा, और आप चाहें तो एक पेज में एक सैंपल प्रिस्क्रिप्शन बना सकते हैं, तो इससे आपको 8 नंबर मिल जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि ये भी क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है कि इनकम्पेटेबिलिटी क्या होती है और इनकम्पेटेबिलिटी कितने टाइप की होती है। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया है कि write a note on chemical incompatibility. तो आपको यहाँ पे बताना था कि केमिकल इनकम्पेटेबिलिटी क्या होती है, और साथ में इसको आप और साथ में आपको यहाँ पे 2 से 3 एग्जाम्पल आपको केमिकल इनकम्पेटेबिलिटी के बताने थे।
उसके बाद अगला क्वेश्चन भी मैंने आपको बताया था कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100% आ सकता है, वो है मोनोफेजिक लिक्विड डोजेज फॉर्म का क्लासिफिकेशन। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया है कि classify various monophasic liquid dosage forms and discuss syrup and elixir. तो देखिए मैंने आपको शॉर्ट नोट में बताया था कि सिरप क्या होता है, एलिक्सर क्या होता है, ये भी आपसे आपके एग्जामिनेशन में चार चार नंबर का पूछा जा सकता है। तो देखिए ये क्वेश्चन भी आया है। उसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें तो ये पूछा गया था write a note on sachets and tablet triturates. तो ये भी क्वेश्चन आठ नंबर का है, तो इसको मैंने आपको नहीं बताया था। अब देखिए अगला क्वेश्चन है question number four, define define and differentiate between suspension and emulsion. मैंने कहा था ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी हर साल पूछा जाता है। तो आपको बताना था कि यहाँ पे सस्पेंशन क्या होता है, इमल्सन क्या होता है और सस्पेंशन और इमल्सन के बीच का अंतर क्या होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Pharmaceutics का। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पूछा गया था कि various methods used for preparation of emulsion. तो इसके बारे में भी मैंने बताया था कि ये क्वेश्चन आपसे इस चैप्टर से पूछा जा सकता है कि इमल्सन को कैसे बनाया जाता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पूछा गया था write a short note on following. तो जो भी हमारा शॉर्ट नोट पूछा जाता है बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन में वो चार नंबर का पूछा जाता है। यहाँ पे चार क्वेश्चन दिए रह गए, यहाँ पे चार क्वेश्चन दिए गए थे और इसमें से आपको शॉर्ट नोट लिखना था। ये तो यहाँ भी इन क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको बताया था कि commonly used vehicle in liquid dosage form. तो लिक्विड डोजेज फॉर्म को बनाने में कौन-कौन से व्हीकल यूज किए जाते हैं। इसके अलावा लोशन क्या होता है, लिनिमेंट क्या होता है, सस्पेंडिंग एजेंट्स क्या होते हैं और पोल्टाइस क्या होते हैं। तो ये यहाँ पे शॉर्ट नोट में पूछा गया था। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पूछा गया write general requirement and types of parenteral dosage form. तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपको बताया था कि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि पेरेंटल डोजेज फॉर्म क्या होते हैं और उनके लिए कौन सी जनरल रिक्वायरमेंट होती है। तो ये भी आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था। और ये वाला क्वेश्चन भी मैंने आपको बताया था कि write a note on dialysis fluids and sterility testing. तो आप उस पुरानी वीडियो को ज़रूर से देखें कि वहाँ पे उस वीडियो में वहाँ पे उस वीडियो में ये बताया गया है कि कंप्लीट syllabus में Pharmaceutics में कौन-कौन से ऐसे चैप्टर हैं और कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि हर साल रिपीट किए जाते हैं। तो अगर आप उतने सारे क्वेश्चन की तैयारी कर लेते हैं तो आप यहाँ पे सारे क्वेश्चन बड़े आराम से कर ले जाएंगे। उसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें तो write a note on the following. तो इसमें टाइप्स ऑफ ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट, तो मैंने आपको बताया था कि ये भी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है कि ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट क्या होते हैं, इनका क्लासिफिकेशन क्या होता है। तो देखिए ये यहाँ पे पूछा गया है। उसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें तो सपोसिटरी बेसिस, तो ये भी मैंने आपको बताया था कि इससे क्वेश्चन आता है, और डिओडोरेंट्स और प्रिपरेशन ऑफ पेस्ट। तो यहाँ पे लगभग मैंने सारे क्वेश्चन मैंने आपको बताए थे कि ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। तो देखिए जो हमारा Pharmaceutics का पेपर होता है इसमें टोटल सात क्वेश्चन आता है और उसमें से आपको कोई पांच क्वेश्चन करना होता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगी, आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखें जिससे कि आने वाली सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। और ज़्यादा डिटेल के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी लिंक दिया गया है आप वहाँ पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।